तो किस तरह से ये सुनिश्चित करें कि हम डिस्पोजेबल syringe का केवल एक ही बार यूज कर पाएं? ऐसा मुमकिन अब है क्योंकि हमारे पास अब है auto disabled syringe. आइए देखते हैं auto disable syringe क्या है और वो कैसे काम करती है। Auto disabled syringe यूं तो लगती है सेम डिस्पोजेबल syringe नीडल जैसी ही, लेकिन इसको एक बार दवाई भरने के बाद जब आप इसका प्लंजर वापस दबाते हैं और दवाई निकल जाती है तो वो प्लंजर वहीं चिपक जाता है और उसके बाद आप उस प्लंजर को विड्रॉल नहीं कर सकते। यानी कि यह injection केवल एक ही बार भरा जा सकता है और एक ही बार दिया जा सकता है, इसको दूसरी बार भरा ही नहीं जा सकता, यानी कि उसका दूसरा यूज मुमकिन नहीं है। भारत सरकार के द्वारा सारे लसीकरण केंद्रों के ऊपर अब ये AD Syringe का ही उपयोग किया जाता है, जिससे कि ये सुनिश्चित होता है कि आपको लगाए जाने वाले injection के अंदर safe injection practices का ध्यान रखा जा रहा है।